जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, इंडिया का जो twin engine deck based fighter aircraft का कॉन्सेप्ट है, ये इंडिया का पहला माइनस फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट बनने जा रहा है। और दोस्तों, इसे एक स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के रूप में भी बनाया जा रहा है, पर फिफ्थ जनरेशन से अलग इसमें किसी तरीके का कोई भी इंटरनल वेपन बे नहीं होगा। तो दोस्तों, ऐसे में आप लोगों के मन में ये सवाल भी उठ सकता है कि इंडिया द्वारा अगर इतना मेहनत करके एक फाइटर एयरक्राफ्ट का डेवलपमेंट किया जा रहा है तो ऐसे में इसमें इंटरनल वेपन बे का ऑप्शन को क्यों नहीं रखा गया। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या भारत द्वारा twin engine deck based fighter aircraft को भी इंटरनल वेपन बे के साथ एक true fifth generation fighter aircraft बनाने का इरादा रखा जा रहा है। साथ में वीडियो के आखिरी हिस्से में अस्त्र मिसाइलों को लेकर इंडिया द्वारा हाल ही में क्या प्लान बनाया गया है उसके बारे में बताऊंगा। तो डिटेल में इन दोनों विषयों के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में साउथ कोरिया की तरफ से अपना पहला indigenous next generation fighter aircraft को दुनिया के सामने लाया गया, जिन एयरक्राफ्टों को साउथ कोरिया द्वारा ऑफिशियली के एफ ट्वेंटी वन का नाम दिया गया। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों में साउथ कोरिया के तरफ से कई सारे आधुनिक फीचर्सों को जोड़ा गया, जिनमें low observable feature, canted twin tail, fuselage sharpening, edge alignment और अन्य कई तरीके का रेडार ऑब्जर्विंग मटेरियल भी इसमें इस्तेमाल किया गया। पर दोस्तों, इतना कुछ होने के बावजूद इन एयरक्राफ्टों को एक फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट का दर्जा नहीं दिया गया। साउथ कोरिया के तरफ से ही इन एयरक्राफ्टों को 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट के रूप में दुनिया के सामने प्रदर्शित किया जा रहा है और इसके पीछे एकमात्र कारण है एयरक्राफ्टों में इंटरनल वेपन बे ना होना। दोस्तों, बिना इंटरनल वेपन बे के इन एयरक्राफ्टों को किसी भी रूप में एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं कहा जा सकता है, जबकि साउथ कोरिया द्वारा एयरक्राफ्टों के ब्लॉक टू वर्जन को लेकर भी अभी से ही इरादा बनाया जा रहा है, जिनमें इन एयरक्राफ्टों में South Korea internal weapon bay को भी फिट करेगा ताकि इसे एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के रूप में आगे बढ़ाया जा सके। जबकि भारत के भी twin engine deck based fighter aircraft को अगर देखा जाए तो इसे भारत द्वारा कई हद तक स्टेल्थ और लो रडार क्रॉस सेक्शन वाला एयरक्राफ्ट के रूप में डिजाइन किया जा रहा है। जबकि इंडिया के इन एयरक्राफ्टों को भी एक फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि इसमें भी किसी तरीके का कोई भी इंटरनल वेपन बे को लगाने का इरादा नहीं बनाया गया। दोस्तों, ऐसे में अब सवाल ये भी है कि साउथ कोरिया जिस तरीके से के एफ ट्वेंटी वन के ब्लॉक टू वर्जन को अपने दिमाग में रखा है, क्या भारत भी twin engine deck based fighter aircraft के मार्क टू वर्जन के ऐसे ही एक कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ा सकता है। तो दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल ऐसा कोई भी ऑफिशियल जानकारी नहीं है, लेकिन अगर इंडिया द्वारा इसे एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के रूप में आगे बढ़ाने का कोई इरादा बनाया जाता है तो इंडिया के पास इसका भी ऑप्शन है। दोस्तों, twin engine deck based fighter aircraft को बेसिकली एक carrier based multi role fighter aircraft का दर्जा दिया जाता है, जिसका फ्रंटल रडार क्रॉस सेक्शन काफी कम है। साथ में एयरक्राफ्टों में edge extension, sharp edge frontal fuselage और डाइवर्टलेस सुपरसोनिक इनटेक का भी इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों, ये सभी के सभी टेक्नोलॉजी बेसिकली एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के टेक्नोलॉजी है और इंडिया के एएमसीए प्रोजेक्ट से ही इसे अडॉप्ट किया गया है।
मतलब देखा जाए तो twin engine deck based fighter aircraft को एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट में बदलना इतना ज्यादा मुश्किल नहीं होगा। पर सवाल ये भी है कि क्या इसमें इंटरनल वेपन बे को लगाया जा सकता है। दोस्तों twin engine deck based fighter aircraft के डिजाइन को अगर देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि इसका जो बेली सेक्शन है ये काफी फ्लैट है और इसमें काफी स्पेस है, जिसमें आसानी से इंटरनल वेपन बे के कॉन्सेप्ट को भी जोड़ा जा सके। इवन अगर इन एयरक्राफ्टों के फ्रंटल डिजाइन को एएमसीए एयरक्राफ्ट के फ्रंटल डिजाइन के साथ कंपेयर किया जाए तो आपको पता चलेगा कि इसका जो फ्रंटल लैंडिंग गियर है ये एएमसीए के तुलना में आकार में काफी बड़ा है, जो कि दर्शाता है कि एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर ज्यादा कंट्रोल के लिए ही इसे बनाया गया है। और ऐसे बड़े हुए लैंडिंग गियर ये भी दर्शाता है कि twin engine deck based fighter aircraft के अंडर कैरेज में इतना स्पेस है कि यहाँ पे इंटरनल वेपन बे को लगाया जा सके। जबकि दूसरे तरफ खाली इतना नहीं, एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाले मटेरियल को लेकर भी एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के तरफ से काफी ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है। आप सब लोगों को पता ही होगा कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट मतलब तेजस में भारत द्वारा जहां पे कॉम्पोजिट मटेरियलों का इस्तेमाल किया गया है तो वहीं पे तेजस के मार्क टू वर्जन में भी ऐसे ही कॉम्पोजिट मटेरियलों का इस्तेमाल किया जाएगा। जबकि दूसरे तरफ एएमसीए एयरक्राफ्टों के लिए स्पेशल कॉम्पोजिट मटेरियल का इस्तेमाल करने का इरादा रखा जा रहा है, जो बेसिकली एयरक्राफ्टों के रडार क्रॉस सेक्शन को और घटाएगा और साथ में दुश्मन के रडार से भी एयरक्राफ्टों को छुपाने में मदद करेगा। दोस्तों ADA के तरफ से एक्सपेंसिव मेथड का इस्तेमाल ना करते हुए, मतलब एयरक्राफ्टों में हाई मेंटेनेंस स्टेल्थ कोटिंग के जगह में कॉम्पोजिट मटेरियल और स्टेल्थ पेंट जैसे लो मेंटेनेंस और सस्ता इक्विपमेंटों को लगाने का इरादा बनाया जा रहा है, ताकि सेम रिजल्ट के साथ भारत काफी किफायती तरीके से आगे बढ़ सके। पर दूसरे तरफ अभी तक ये बताना संभव नहीं हो पाया है कि twin engine deck based fighter aircraft में किस तरीके के कॉम्पोजिट मटेरियल का इस्तेमाल किया जाएगा। पर जिस तरीके से बताया जा रहा है कि एयरक्राफ्टों के रडार क्रॉस सेक्शन को काफी हद तक कम रखने का इरादा बनाया जा रहा है, तो इससे अभी से ये भी अंदाजा लग रहा है कि संभावित एएमसीए से कई सारे टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया जाए। तो कुल मिला के twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के कॉन्सेप्ट में एक फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट बनने का भी संभावनाएं काफी ज्यादा है और आगे अगर जरूरत पड़े तो इन एयरक्राफ्टों के मार्क टू वर्जन या ब्लॉक टू वर्जन में ऐसे तब्दीली भी हमें देखने को मिल सकता है। दोस्तों फिलहाल twin engine deck based fighter aircraft के पहले प्रोटोटाइप को ही दुनिया के सामने लाने के बाद ये कहना संभव होगा कि एयरक्राफ्टों में किस तरीके के रडार एब्जॉर्बिंग मटेरियलों का इस्तेमाल किया गया है और इसका ब्लॉक टू वर्जन बनाने का कोई इरादा है कि नहीं। जबकि दूसरे तरफ अगर देखा जाए तो ओमनी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट मतलब ORCA नामक एक एयरफोर्स का भी प्रोजेक्ट है, जहां पे twin engine deck based fighter aircraft के बेस पे ही एक ऐसे एयरक्राफ्ट को बनाया जाए जो ऐसे एलोंगेटेड लैंडिंग गियर के साथ लैस ना हो, साथ में एयरफोर्स के आवश्यकताओं को भी पूरा कर सके। दोस्तों अब चलिए हमारे वीडियो का दूसरा हिस्सा मतलब अस्त्र मिसाइल को लेकर क्या डेवलपमेंट हो रहा है उसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों हाल ही में कुछ खबरों में बताया जा रहा है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से अस्त्र मार्क वन और ASRAAM air to air missile जैसे तेजस एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले मिसाइलों को सर्टिफाइड करने की तरफ आगे बढ़ा जा रहा है, ताकि इसका सर्टिफिकेशन Tejas mark one A एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू होने से पहले ही संपूर्ण हो सके। दोस्तों बताया जा रहा है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से अपने लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन के एक तेजस एयरक्राफ्टों में तब्दीली किया जा रहा है, ताकि इन एयरक्राफ्टों के द्वारा अस्त्र मार्क वन मिसाइलों का टेस्ट फायर किया जा सके।
इवन इसके अलावा माना तो ये भी जा रहा है कि साल के अंत तक इस काम को संपूर्ण कर लिया जाएगा और टेस्ट को भी कर लिया जाएगा। दूसरे तरफ अस्त्र मार्क वन के अलावा एमबीडीए कंपनी की तरफ से बनाया हुआ एसरैम मतलब advance short range air to air मिसाइलों को भी इंटीग्रेट करने के लिए कंप्यूटर जनरेटेड डेटा को एनालिसिस किया जा रहा है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और यूरोपियन फर्म एमबीडीए के बीच में भी एसरैम मिसाइलों को लेकर बातचीत चल रहा है ताकि इन मिसाइलों को तेजस एयरक्राफ्ट में short range air to air missile के रूप में इंटीग्रेट करने की तरफ आगे बढ़ा जा सके। दोस्तों एमबीडीए के एसरैम मिसाइल असल में एक heat seeking short range close combat air to air missile है जो तेजस एयरक्राफ्टों में आर सेवेंटी थ्री के सप्लीमेंट के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। तेजस एयरक्राफ्टों के मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को लेकर यह भी कहा जा रहा है कि संभावित इसका प्रोडक्शन 2023 में शुरू होगा और उससे पहले ही मिसाइलों के इंटीग्रेशन के जो सर्टिफिकेशन का आवश्यकता है उसे संपूर्ण कर लिया जाएगा। इवन दोस्तों एसरैम मिसाइलों को इंडियन एयरफोर्स के जैगुआर एयरक्राफ्टों में भी ऑलरेडी इंस्टॉल किया जा चुका है और जैगुआर के अपग्रेडेड वर्जन इन मिसाइलों के सहारे अब पहले के तुलना में और ज्यादा घातक बना हुआ है। इंडियन एयरफोर्स को इसराइल के तरफ से भी आई डर्वी ई आर जैसे मिसाइलों का ऑफर किया गया है जो एक सौ किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है। इवन इंडिया द्वारा तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट में ऑलरेडी आई डर्वी मिसाइलों को इंस्टॉल किया जा चुका है जो 60 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है और इजरायली कंपनी भारत को आई डर्वी ई आर मिसाइलों को लेकर जो ऑफर कर रहा है उनमें यह भी शामिल है कि नया मिसाइलों को इंटीग्रेट करने के लिए इंडियन एयरफोर्स को अपने एयरक्राफ्टों में मिशन कंप्यूटर और हार्डवेयर में कोई भी तब्दीली नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों आई डर्वी ई आर मिसाइलों को इंडियन एयरफोर्स के इन एयरक्राफ्टों में शामिल किया जाएगा कि नहीं ये तो हम भविष्य में ही बता पाएंगे जब इंडियन एयरफोर्स द्वारा तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल किया जाना शुरू किया जाएगा। लेकिन दूसरे तरफ इंडिया खाली अपने फ्लीट को मजबूत करने के लिए अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को लेकर आगे नहीं बढ़ रहा है, बल्कि अस्त्र मार्क टू एक सौ साठ किलोमीटर रेंज वाले beyond visual range air to air मिसाइलों को डेवलप करने के तरफ भी इंडिया आगे बढ़ रहा है, जो डुअल पल्स मोटर का इस्तेमाल करेगा और संभावित ये मीटियोर मिसाइलों के बराबर का मिसाइल होगा। दोस्तों इवन माना जा रहा है कि अस्त्र मार्क टू मिसाइलों के ऊपर काम ऑलरेडी इंडिया शुरू कर चुका है और साल के अंत तक संभावित इन मिसाइलों को सुखोई थर्टी एम के आई द्वारा परीक्षण भी किया जाए। इवन इंडिया अस्त्र मिसाइल के अन्य वेरिएंट जैसे अस्त्र I R मतलब इंफ्रारेड गाइडेड मिसाइलों के ऊपर भी काम कर रहा है। साथ में अस्त्र मार्क थ्री जो कि तीन सौ किलोमीटर या उससे अधिक रेंज वाला मिसाइल होगा उसे भी डेवलप कर रहा है ताकि भविष्य में इंडिया को और किसी भी तरीके के ऐसे मिसाइलों के लिए किसी अन्य देश के ऊपर निर्भर ना होना पड़े। कुल मिला के भारत आत्मनिर्भर भारत के जो संकल्प है उस पर काफी महत्व दे रहा है और हर तरीके के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हर तरीके के डेवलपमेंट के ऊपर काम कर रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।